हलो एवरीवन वेलकाम 29 दिसंब और फर्स्ट शिफ्ट के साथ मैं आप सब के सामने हाथ जरू एक बार फिर से तो बिना देरीकरी कुश्चिन की शुरुआत करते हैं सबसे पहला जो कुश्चिन पूछा गया है वो है है हिमेइन देविफंटंट एंडक्स में इंधिया की रैंग पूची गई है त background इंदिया की रैंग ही 131 लेकिन इसमें टौप किसने किया है ये आपको पताना चुह हो सकता है किल्ग सिफ्ट में टौप किसने किया ये पूछ ले तो नॉर्वे ने इसमें किया है किसने सकतिकांत दास ठीक है लेकिन पूछ सकता है कि ये कौन से नंबर के हैं तो इनका नंबर कौन सा ये आपको पता लगा लेना है ठीक है फिर गूगल कर लीजेगा ICC का हड्कॉर्टर पूछा है headquarters आपको सभी के याद कर लेने जितने भी important institutions हैं उनके सब के तो यहाँ पर पूछा गया है इस paper में ICC का headquarters कहाँ पर है तो आपको इस related ICC से related जितने भी other informations हैं like ICC के chairman कौन है इसका headquarters कहाँ है यह तो हो गया और इसकी स्थापना कब हुई थी इस type के questions आपको त्यार कर लेने नेक्स question था भूटान की capital तो capital भी आपको बहुत सारे countries की याद कर लेने हैं जो important है तो भूटान की capital थिंपू फकीर विद्रो किस words हुआ था ठीक है history से आया एक question फकीर विद्रो किस words हुआ था फिर question था कि सांची स्थूप को विश्व बिरशत मतलब सांची स्थूप से related कोई question था अब यह नहीं एक्जेक्ट पता है कि क्या question था तो आपको यह comment करके जाना है कि सांची स्थूप को विश्व बिरशत इस्थल कव घोसित किया था UNESCO ने और मैं आपको यह बता दे रही हूँ कि सांची स्थूप कहां पे है तो MP, राइसे न MP में है ठीक है किसने बन वानए था मौर असम्राट असूक ने मन वानवा था नेच्स्ट था कि पहली वार समिधान दिवस कव मनाए गया या तो question यह था या फेर यह था कि समिधान कव मनाया जाता है तो दौना को आणसर यह है कि सम्मिधान दिवस तो 26 नवंबर को मनाया जाता है भीम्राव अम्बेटकर जी के वर्ड़े पर और सबसे पहले कव मनाएगा 2015 में मनाएगा ठीक है सम्मिधान दिवस सौराज की मांग से संबंद कोई क्वेशन था तो आपको पढ़ लेना है सौराज की मांग किस ने की थी कव की थी पहली बार कहां की गई थी इस टाइप की कुष्चन ठीक है फिर जो प्रधान मंत्री कि और करशी विकास्यों यह फिर जितने बी प्रत्रेश जिनके आगे लगा हुआ है भू वाले सारी इस्कीमा आपको याद कर लेनी है प्रधान मंतर कि करशी सिर चाहि dwell हो जा इस टाइप दिपने सब को याद कर लेनी है यहां पर पूची गई की फुलर्म् की फूल फॉलफास में सिल्वर की मात्रा थीक साकी सिल्वर की अे सिल्वर का ट्रांट होतीि या दो में सिल्वर में यह सिल्वर की नहीं होता है कि भी वाई की फूल फॉर्म कपूछी यह था फिर पुछा था जैर्मन सिल वर से घृल्वर की बुहुंग गई प्लस जड़ान प्लस न यानि कि copper zinc का निकिल फिर question science का यह था कि bile juice कौन बनाता है I mean bile juice कहाँ प्रोडूश होता है तो लीवर में प्रोडूश होता है ठीक है एक्क्वारेज या अमरे रा से related question था कि यह किस का mission है ठीक है ATP की full form पूछी गई है इस paper में तो हो सकता है next paper में आपसे ADP की पूछ ले तो दौना full form में आपके लिए लिख दी है adenosine triphosphate और adenosine diphosphate ठीक है energy currency of body किसको बोलते है यह question आया था energy currency of body किसको बोलते है ATP को ATP की full form यहां पे लिख क्यों ही है ठीक है फिर question था milk teeth से related था कोई question एक जैक नहीं पता है ठीक है तो आप digestive system में जो teeth से related जो भी है material उसको आप तयार के लेजी cell की खोज किस ने की थी यह question था proton की खोज किस ने की यह question था लिए आपको आप्सिंस अगर गौल्डिस्टीन मिले तो गौल्डिस्टीन लगाना या था फिर आपको थामसंन भी आप्सन मिल सकता है thumson नहीं rather food sorry protein की खोज के लिए गौल्डिस्टीन या फिर या फिर इुअनले इक्स है। बावर के पिता का नाम पूछा गया है। उमर से एक मिरजा। श्री। पूछा गया था। बावर के पिता था हो गया। बिलम्रांद का युध। बिलम्रांद का युध। गब हुआ था। 2540 में हुआ। किस किस के बीच हुआ था बाबर बाबर बोल रहे हुआ बिल ग्राम का युद्ध हुमाईू और सेर्शा सूरी के मद गुआ था ठीक है भारत का आठवा पीम कौन थे पीम को आपको जितने भी पीम अब तक हुए है जवालाल नहरू से लेकर प्रधानमंत्री मोदीर जी तक क तो आठवे नंबर के पीम पूचे गें चंद्रशे खड़ थे ते लंगान का राजपाल कौन अट प्रजेंट यह पूचा गया था यह पूचा गया था यह पूचा गया यह पूचा गया बाइसक्ट्वर सब्सक्राइब आपको जितने भी अधर इंफोर्मिशन सो वह सब आपको तयार कर लेनी है तो यह है 51 टाइगर रिजर्व है अट प्रजेंट जो सबसे पहला टाइगर रिजर्व था वो था जिम कारविट कहां पे है उतरा खंड यूके में है और लास्ट जो लेटेस्ट एड़ हुआ है मतलब कि 51 वान जो बना है वो नागार जुन सागर स अंधर प्रदेशा हमें यूनों की फुल फॉर्म पूची गई है तो यह जी से क्वेश्चन न कोई बता सकता यूनों की पूच्छा गया एक क्वेश्चन मैस का और मुझे यादा रहा है कि वह था कि आट वस्तु का क्रेम उल्ले ध्यां से सुने आट वस्तू का क्रेम उल लेटर था जो बट्टे में होता है ना जैसे वन वाई टू वन वाई फाइव वन वाई थ्री ऐसा है कुछ इसका आल से में निकालो तो वह वाला था और बस अभी फिलाल के लिए इतना ही मिलते नेक्स विर्म तब तक लिए नमस्कार प्लीज वीडियो को शेर कर दीजेग Thank you so much definitely